अगर आपको लगता है केजवी वाल इमानदार है मेरे पक्ष में वोट दे देना अगर आपको लगता है केजवी वाल गुनादार है मेरे को वोट मत देना आज मैं जेल से आये हूं मैं अपनी अगनी परिक्षा देने के लिए देगा ज़िए अब ने कंडिशन लगाने में कोई दसर छोड़ी ती केंदर सरकार ने एक आनून, दो कानून, तीन कानून, कानून पे खानून डालके मेरी पावर श्थीन दी पर आपके काम बंदमी होने दिये मैंने ये कंडिशन हमारे लिए कोई बावर जो नहीं रखती, पर वरी में चुनाव हैं आज इस मंच से मैं माम करता हूं कि ये चुनाव नमबर में कराये जयें, महरश्टर के तक कराये जयें आज से कुछ महीने बार चुनाओं है दिल्ली के चुनाम है, मैं जनता को निवेदन करना चाहता हूँ, अपील करना चाहता हूँ, अगर आपको लगता है केजरी वाल इमानदार है, मेरे पक्ष में वोट दे देना, अगर आपको लगता है केजरी वाल गुनागार है मेरे को वोट मत देना आप अगर मेरे को अपर आपका एक एक वोट मेरी इमानदारी का सर्टिफिकेट होगा अगर आप मेरे को वोट दे के जिताओगे और अगर आप कहोगे कि केजरी वाल इमानदार है तो चुनांगे बाद उसके बाद जाके मैं सीम की कुर्सी पे बैठूंगा तब तक मैं सीम की कुर्सी पे निए बैठूंगा आपको लग रहा होगा अभी अभी जेल से रहा होके आया है ये कैसा क्यूं बोल रहा है अभी अभी जेल से रहा ही होके आया है अभी ये स्टीफा क्यूं दे रहा है इन्होंने मेरे उपर अरोप लगाया है इन्होंने अरोब लगाया है कि केजनी वाल चोड है इन्होंने अरोब लगाया है केजनी वाल भृष्टाचारी है इन्हेंने अरोब लगाया है केजनी वाल ने भारत मादा के साथ धोगा किया है ये करने के लिए नहीं आया था मैं सक्ता से पैसा और पैसे सक्ता इस खेल के खेलने के लिए मैं नहीं आया था मैं देश के लिए कुछ करने के लिए आया था जब चौदा साल के बाद जब चौदा साल के बाद भगवान राम वनवास से लोटे सीता मैया को अगनी परिक्षा देनी पड़ी थी आज मैं जेल से आये हूँ मैं अपनी अगनी परिक्षा देने के लिए तयार ये कुछ लोग बोल रहे हैं सुप्रीम कोट ने कुछ कंडिशन्स लगाई हैं काम नहीं कर पाएंगे पिछले दस साल में इन लोगों ने कंडिशन लगाने में कोई कसर छोड़ी थी केंडर सरकार ने एक कानून दो कानून तीन कानून, कानून पे कानून डालके मेरी पावर क्षीन ली पर आपके काम बंद नहीं होने लिये मैंने यह condition हमारे लिए उडशन पायदा नहीं करती है condition इन condition को भी देख लेंगे लेकिन मेरे लिए जो माइने रखता है वो है मैंने अपने जिदिगे में मानदारी कमाई है अगर आपको लगता है केजरी वाली मानदार है जम के वोट दे देना मेरे पक्ष में चुनाव के बाद सीम की कुर्सी पे जाके बैठूँगा फरवरी में चुनाव है आज इस मंच से मैं मांग करता हूं कि यह चुनाव नुमंबर में कराए जाए महारश्टर के साथ कराए जाए तुरंट कराए जाएं चुनाव और जब तक आपका फैसला नहीं आएगा तब तक मैं जिम्मेदारी नहीं संभालूँगा और मैं जब तक चुनार नहीं होते मैं अब मैने जैसे बताया दो दिन के बाद मैं अपना इस्टीफा दूँगा जब तक चुनार नहीं होते तब कक मेरी जगह आम आदमी पार्टी से कोई और मुख्य मंत्री बनेगा अगले दो तिन दिन के अंदर विधायक दल की मीटिंग होगी और विधायक दल की मीटिंग में अगले मुख्य मंत्री के नाम का तेह किया जाएगा मैं मनीश जी से बात कर रहा था जो पीड़ा मेरे मन में है वो पीड़ा मनीश जी के मन में भी है इनके लिए भी वही सब कहा गया जो मेरे लिए कहा गया है मनीश जी का भी कहना है कि ये दिल्ली के उप मुख्य मंत्री और शिक्षा मंत्री और मंत्री का पज़ तभी संभालेंगे जब दिल्ली की जनता कहेगी कि मनीज सिसो दिया इमानदार है तो मैं और मनीज सिसो दिया हम दोनों का फैसला आपके हाथ में है जनता के हाथ में है हम दोनों जनता की अदालत में जा रहे हैं गली गली जाएंगे जनता के बीच में जाएंगे और उनसे पूछेंगे अगर जनता कहेगी इमानदार है तो हम आके इसकी कुर्सी पे बैठेंगे 2020 में आया था मैं 2020 में मैंने कहा था मैंने अगर काम किया हो तो मेरे को वोट देना और काम नहीं किया हो तो वोट मत देना कहा था कि नहीं कहा था आज मैं आपके बीच में आया हूँ मैं कह रहा हूँ अगर मैं इमानदार हूँ तो वोट देना अगर मैं बेहिमान हूँ तो वोट मत देना बिल्कुल मत देना भारत माता की इन्होंने अरोप लगाया है कि केज़िवाल चोर है इन्होंने आरोब लगाया है केजनी वाल ब्रश्टा चारी है इन्हेंने आरोब लगाया है केजनी वाल ने भारत माता के साथ धोगा किया है ये करने के लिए नहीं आया था मैं सत्ता से पैसा और पैसे सत्ता इस खेल के खेलने के लिए मैं नहीं आया था मैं देश के लिए कुछ करने के लिए आया था जब चौदा साल के बाद जब चौदा साल के बाद भगवान राम वनवास से लोटे सीता मैया को अगनी परिक्षा देनी पड़ी थी आज मैं जेल से आये हूं मैं अपनी अगनी परिक्षा देने के लिए तयार ये कुछ लोग बोल रहे हैं सुप्रीम कोट ने कुछ कंडिशन्स लगाई है काम नहीं कर पाएंगे पिछले दस साल में इन लोगों ने कंडिशन लगाने में कोई कसर छोड़ी थी LG साब ने कंडिशन लगाने में कोई कसर छोड़ी थी केंदर सरकार ने एक कानून, दो कानून, तीन कानून कानून पे कानून डालके मेरी पावर चीन ली पर आपके काम बंद नहीं होने दिये मैंने ये कंडिशन हमारे लिए कोई वा वो नहीं रखती कोई हमारे लिए अच्छन पैदा नहीं करती ये कंडिशन इन कंडिशन को भी देख लेंगे लेकिन मेरे लिए जो माईने रखता है वो है मैंने अपनी जिन्दिगे में मानदारी कमाई है अगर आपको लगता है केजरी वाली मानदार है जम के वोट दे देना मेरे पक्ष में चुनाव के बाद सीम की कुर्सी पे जाके बैठूँगा फरवरी में चुनाव है आज इस मन्च से मैं मांग करता हूँ कि ये चुनाव नुमंबर में कराई जाए महराश्तर के साथ कराई जाये तुरंट कराई जाए जाए चुनाव और जब तक आपका फैसलہ नहीं आओगा तब तक मैं जिम्मेदारी नहीं संभालूँगा और मैं जब तक चुनार नहीं होते मैंने जैसे बताया दो दिन के बाद मैं अपना इस्तीफा दूँगा जब तक चुनार नहीं होते तब तक मेरी जगे आम आदमी पार्टी से कोई और मुख्यमंत्री बनेगा अगले दो तिन दिन के अंदर विधायक दल की मीटिंग होगी और विधायक दल की मीटिंग में अगले मुख्यमंत्री के नाम का तेह किया जाएगा